इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। SBL Citrus Limonum Dilution एक उपयोगी होम्योपैथिक उपचार है जिसका उपयोग कई बीमारियों के इलाज के लिए किया जाता है। ये डायरिया सहित गैस्ट्रिक विकारों के उपचार में अत्यधिक प्रभावी है और कब्ज के मामलों में यह एक रेचक के रूप में कार्य करता है और भूख को उत्तेजित करता है। इसमें सूजन रोधी गुण होते हैं और इसका उपयोग गठिया के दर्द के इलाज में भी किया जा सकता है। इस उपाय से छाती में जमाव और सांस संबंधी विकारों का भी इलाज किया जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, आंतों के पथ के संक्रमण के इलाज के लिए उत्कृष्ट उपाय जो पेट में ऐंठन का कारण बनता है। दो, मल में रक्त के साथ दस्त के खिलाफ उपयोगी और पेट दर्द से राहत देता है। तीन, एडिमा में संकेत दिया जाता है और तिल्ली की सूजन को कम करता है। चार, जोड़ों की सूजन और गठिया से जुड़े दर्द के इलाज में मदद करता है। पाँच, रक्त परिसंचरण में सुधार करता है और रक्तस्राव से जुड़ी स्थितियों का इलाज करता है। छह, इसका उपयोग कटौती और घावों के तेजी से उपचार को बढ़ावा देने के लिए किया जा सकता है। सात, एक एंटीस्पास्मोडिक एजेंट के रूप में कार्य करता है और ऐंठन और मांसपेशियों की ऐंठन को रोकता है। आठ, ये त्वचा पर वेसिकुलर विस्फोट और दर्दनाक धक्कों के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।